Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो CTET 2020 की एनवायरमेंटल स्टडीज़ की सीरीज़ में आज हमारा ये डिस्कशन नंबर रहने वाला है 13 और क्लास फिफ्थ के एनसीईआरटी के बहुत ही बढ़िया वाले नोट्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर करें जो कि CTET की प्रिपरेशन करते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। स्टार्ट करते हैं फिर। तो ये एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर 17 आपका क्या है, अक्रॉस द वॉल, मतलब कि फांद ली दीवार। क्या है इसमें बेसिकली, इसके अंदर आपका जो समाज में एक स्टीरियोटाइप रहता है उसके बारे में बताया गया है कि एक लड़की है जो कि खेलना चाहती है लेकिन उसके सामने दीवार है। क्या दीवार है? समाज की दीवार है, रीति रिवाजों की दीवार है। उसके खुद के पेरेंट्स जो है वो नहीं चाहते कि वो खेले। तो ये मतलब बेसिकली ये क्या है, आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर किया है बच्चों के माइंड में इस चैप्टर के थ्रू कि भाई इस दीवार को गिराना बहुत ज़रूरी है, कि भाई सिर्फ ये काम लड़कियां कर सकती हैं, ये काम सिर्फ लड़के कर सकते हैं। वो सब चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं। मतलब पैडागॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर जो है वो इम्पोर्टेंट है। बाकी इसमें ख़ास कोई भी ऐसा नहीं है जो कि डिस्कशन वाला चीज़ है। तो ये जो लड़की है इसका नाम है अफसाना, 13 ईयर की है ये, आ, और मंसूरी से है ये। इन्होंने क्या किया है, बास्केटबॉल की ये अभी एक टीम में जो है ऑलरेडी ये है। ठीक है, यहाँ पे क्या है आपका विक्टोरिया टर्मिनल है जो कि कहाँ पर है आपका, मुंबई में है। ये आप याद रखेंगे, विक्टोरिया टर्मिनल कहाँ पर है, मुंबई में है। ये एक न्यूज़पेपर की रिपोर्ट है जिसमें कि इसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें दी गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 18 नंबर चैप्टर, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है नहीं। ये है आपका 19 चैप्टर, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, इसको देखेंगे हम लोग। ठीक है, क्या है, Vangam is in Gujarat. Vangam कहाँ पे है आपका, गुजरात में है। Neem leaves protect seeds from insects. जो आपकी नीम की पत्तियां होती हैं वो क्या करती हैं, सीड्स को यानी कि बीज को किससे प्रोटेक्ट करती है, इंसेक्ट से, कीड़ों से बचाती है। वैसे भी आप लोगों ने देखा होगा आपके घरों में मतलब जो गेहूं गेहूं वगैरह होती है उसके अंदर क्या टंकी में वो नीम के पत्ते वगैरह रखते हैं, आपकी मम्मी वगैरह रखती होंगी। ठीक है, good seeds were store in dried gourd coated with mud. जो पुराने टाइम में क्या होता था, जो अच्छे बीज होते थे, अच्छी क्वालिटी के जो बीज होते थे, उनको कहाँ पर स्टोर किया जाता था, जो लौकी होती है उसको लौकी कह लीजिए, कद्दू कह लीजिए, अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम आप लोग लेते होंगे, उसको कहाँ पे स्टोर किया जाता था, लौक, उसको जो बीज होते हैं हमारे उसको लौकी में उसको सुखा करके उस पर एक मड की कोटिंग करके और उसमें बीजों को स्टोर किया जाता था पुराने टाइम में। आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखेगा, ये जो लौकी है आपका उस इस तरीके से इसको मड से कोट करके और यूज़ करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है आपका, wheat and cotton Wheat and cotton got better price in the market, so most of farmers began to grow only these. एक जो आपका गेहूं है, आपकी रुई है, इसके मार्केट में बहुत अच्छे प्राइजेस मिलते हैं, इसलिए सभी फार्मर्स ने इसको उगाना शुरू कर दिया, ठीक है। Bajra and jowar and also vegetables were forgotten and dismissed. जो बाजरा ज्वार पहले के टाइम पे ज़्यादा ये फसलें आपकी बोई जाती थी, वो आजकल क्या है, बहुत भूली जा चुकी हैं, बहुत ही डिसमिस्ड हो चुकी है। क्यों? क्योंकि आजकल जो है मार्केट में वीट और कॉटन के जो दाम अच्छे मिलते हैं, इनके दाम इतने अच्छे नहीं मिलते हैं, ठीक है। Growing the same crop over and over and using so many chemical affect the soil badly and the land become infertile. तो ये याद रखने वाला पॉइंट है कि एक फसल को अगर आप बार बार उगाते हैं एक ज़मीन पर और बहुत ज़्यादा केमिकल का इस्तेमाल करते हैं तो वो क्या करेगी, आपकी मिट्टी जो होगी वहाँ की उसको अफेक्ट करेगी, बुरी तरह से अफेक्ट करेगी बैडली। एंड क्या होगा, वो जो लैंड होगी क्या होगी, इनफर्टाइल हो जाएगी। किस तरीके से क्या होगी, एक तरह से जो कहते हैं ना बंजर जैसी हो जाएगी, ठीक है। The taste of food is different from the past because of the seed have changed. जो हम कहते हैं ना कि पहले के टाइम का जो फूड का टेस्ट होता था वो आजकल के खाने में नहीं है। किस वजह से नहीं है? क्योंकि बीज बदले जा चुके हैं। आजकल के बीजों में और पहले के टाइम के बीजों में बहुत फ़र्क है। तो अगर ये पॉइंट आपको दे दिया जाता है कि आज के फूड का जो टेस्ट है वो डिफरेंट है, किस वजह से है, किस वजह से है? क्योंकि बीज चेंज हो चुके हैं पहले के टाइम से। एक आपका इसमें दिया गया है उंदिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उंदिया क्या है आपका, ये a kind of stew dish या सब्जी कुछ भी कह लीजिए आपको, एक तरह की सब्जी है जिसमें कि सभी वेजिटेबल्स को जो है एक पॉट में भर के और उसको उल्टा करके, उंदिया मतलब गुजरात में क्या होता है, उल्टा करके उसको रखा जाता है कोल के बीच में और उसको पकाया जाता है, ठीक है। The pot was sealed and kept between hot coals, यानी कि उसको सील किया जाता है पॉट को और फिर उसको कोल में रख दिया जाता है। The pot was placed upside down, that is why the dish was called undhiya और अपसाइड डाउन इन गुजराती। गुजराती में उंदिया का मतलब होता है उल्टा करके रखना, इसीलिए इस डिश को क्या कहते हैं, उंधिया कहते हैं, अपसाइड डाउन रखते हैं पॉट को, ठीक है। Undhiya would be eaten with bajra roti, butter, curd and butter milk, इसके साथ में ये खाया जाता है, ठीक है। अर्थवॉर्म्स क्या है अब आपकी, केंचुआ कहते हैं जिसको हम। Earthworms are called soil's best friend, ये क्या मिट्टी के दोस्त कह लीजिए आप इनको, किसानों के दोस्त होते हैं एक तरह से। The earthworms soften the soil as they keep digging underneath to make tunnels. Earthworm ये केंचुए क्या करते हैं, मिट्टी में इस तरीके से क्या करते हैं, छेद कर देते हैं, जिससे आपकी मिट्टी क्या होगी, थोथी हो जाएगी, खोखली हो जाएगी। तो उससे क्या होगा, एक तरीके से डिगिंग हो जाती है अपने आप ही, ठीक है। This way air and water can easily get into the soil. तो एक डिगिंग कर देते हैं वो मिट्टी के अंदर में, जिससे कि वाटर और एयर जो है, हवा और पानी आपकी मिट्टी में ईजिली जो है चले जाते हैं। The earthworm also eat the dead leaves and plants and their dropping fertile the soil. जो केंचुए होते हैं वो आपके जो डेड प्लांट्स होते हैं और जो डेड पत्तियाँ होती हैं उनको क्या करते हैं, खा लेते हैं। वो क्या करते हैं, एक तरह से उस उसको खाद बना देते हैं तो वो आपकी फर्टाइ फर्टिलाइज के लिए आपकी जो मिट्टी होती है उसके लिए बहुत अच्छा रहता है। ठीक है, कंपोस्ट क्या है आपका? Compost is a natural fertilizer. Natural fertilizer का काम करता है ये आपका जो कंपोस्ट होता है। It is prepared by putting gardeners waste, dried leaf, kitchen waste and earthworms in a pit. ये क्या किस चीज़ से बनता है? नेचुरल कंपोस्ट आपका जो आपका गार्डन का वेस्ट हो गया, सड़ी गली पत्तियां हो गई, आपका किचन में वेस्ट जो सामान बच जाता है, सब्जियां जो भी आपकी छिलके वगैरह, उनको क्या करेंगे आप ज़मीन में वहाँ पर आप रख दीजिए, वो सड़ जाते हैं, उस हिसाब से वो क्या करेंगे, खाद का काम करेंगे फिर। ठीक है, उसके बाद आता है आपका क्रोटोन प्लांट। क्रोटोन प्लांट क्या है basically? These plants give signal when the soil become dry. ये प्लांट जो एक तरह का सिग्नल दे देते हैं आपको जब आपकी जो मिट्टी होती है वो सूख जाती है। किस तरीके से देते हैं? The roots of the croton do not go deep in the deep in the ground. क्या है, क्रोटोन की जो आपकी रूट्स होती हैं वो ग्राउंड में बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाती, बहुत गहरी नहीं जाती है। So when the top layer of the soil become dry the croton leaf bend and become limp. क्या होता है, जब आपकी जो टॉप लेयर होती है, जो ऊपर वाली सतह होती है आपकी मिट्टी की, अगर वो सूख जाती है तो ये किस तरीके से सिग्नल देते हैं, इनकी जो पत्तियां होती है वो झुक जाती हैं, बैंड हो जाती हैं। ठीक है, तो ये इस तरीके से एक सिग्नल देते हैं। अगर क्रोटोन प्लांट आपका मुरझा रहा है, बैंड हो रहा है, तो इसका मतलब आपकी मिट्टी की जो ऊपर की सतह है वो ड्राई हो रही है। दिस सिग्नल टेल्स भास्कर भाई which पा which part of the his farm needs to be watered. ये भास्कर भाई यहाँ पे आ, एक आ, किसी का नाम है चैप्टर में, तो वहाँ से है ये कि वो ये सिग्नल देती है प्लांट कि भाई आपकी कौन सा पार्ट जो है फार्म का उसको वाटर की ज़रूरत है। कौन सिग्नल देता है? क्रोटोन प्लांट्स आपके सिग्नल देते हैं कि कौन सी जगह वो है सूख गई है। तो ये था आज का छोटा सा डिस्कशन, और नेक्स्ट हमारे डिस्कशन में हम लोग इसको कर लेंगे कंप्लीट फिफ्थ क्लास की एनसीईआरटी को। तो बेह-, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने इसको डिस्कस किया है पिक्चर्स के थ्रू और एग्जाम्पल्स के थ्रू। अभी तक अगर आप लोगों ने इसकी प्लेलिस्ट नहीं देखी है लास्ट इलेवन जो हमने डिस्कशंस किए हैं, तो आप उसे ज़रूर जा कर के देखिए, बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके CTET के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप नए हैं चैनल पे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। Thank you, keep supporting, keep learning.